Brick and Motor Business Friends, आज मैं आपको Brick and Motor Business के बारे मताता हूँ Brick and Motor Business में आपके पास एक जो है outlet होता है मतलब आपकी physical presence होना जरूरी है जैसे कि आपकी कोई store है या आपका कोई जो है clinic है जहाँ पर customer खुद आके आपके product and services को purchase करता है उसको हम Brick and Motor Business कहते हैं इस business में जैसे कि कराना store भी हो सकता है और आपकी एक ready much shop भी हो सकती है जहाँ पर आपके customer खुद आके चीज़ों को purchase करते हैं ये business online business से थोड़ा सा costly होता है क्योंकि यहाँ पर आप जो भी जगे लेते हैं उसका एक rent देते हैं और आपको यहाँ पर employees भी रखने होते हैं जो की customers को deal करते हैं इस business की जो value है वो अपने आप में बहुत है क्योंकि इस business में customers आपने आप जाके store में जाके चीज़ों को purchase करते हैं वहाँ पर आपने हाथ में लेकर देखते हैं किस तरह कर product है और जो customer dealing है वो भी इसमें better हो सकती है तो friends I hope कि आपको यह बेरी जो वीडियो है अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को subscribe करना मत बुलना और मैं इस तरह की वीडियोस आपको आगे भी लाता रहूँगा Thank you, thank you very much, have a nice day, bye bye